आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे NEET 2021, क्योंकि आज के समय में इस समय बहुत ज़्यादा चर्चा में है। अभी एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है और कुछ घटनाएँ भी, दुखद घटनाएँ भी घटी हैं तमिलनाडु में लेकर, और कुछ विधेयक पास किए गए तमिलनाडु में। इसी को लेकर तमिलनाडु में पास विधेयक लागू होगा या नहीं, इस पर हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में और आपकी भी राय जानेंगे। और साथ में नीट एग्ज़ाम क्या सिर्फ कोचिंग सेंटर्स में पढ़ने वालों के लिए बचा है, ऐसा आपको क्या लगता है, इस पर आपकी टिप्पणी महत्वपूर्ण होगी। और साथ में अंग्रेजी माध्यम वालों के आगे हिंदी माध्यम वालों का क्या हाल होता है, ये भी आपके ही द्वारा जाना जाएगा। यानी आपकी क्या इस पर प्रतिक्रिया होगी, हम कमेंट बॉक्स में जानने की इच्छा भी रखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तमिलनाडु के बारे में कि तमिलनाडु में पास विधेयक जो है वो जब तक राष्ट्रपति के हस्ताक्षर नहीं होंगे तब तक लागू नहीं हो सकता। और सीधे शब्दों में अगर हम कहें तो केंद्र सरकार की मंजूरी आवश्यक होगी इसको लागू करने के लिए। अब केंद्र सरकार इस पर अपनी प्रतिक्रिया क्या देती है, क्या नहीं देती है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। और इसे मंजूर करती है कि नहीं करती है, सिर्फ राज्य सरकार इस तरीके के विधेयक पारित करके लागू नहीं कर सकती। तो ये चीज़ें जो हैं संवैधानिक हैं, तो उनमें एक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के तहत ही चीज़ें चलती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अभी उस विधेयक का क्या भविष्य होने वाला है, यानी वो भविष्य किस पर टिका हुआ है, तो ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी, उम्मीद करते हैं। आगे की बात कर लेते हैं यहाँ पर कि तमिलनाडु के पास विधेयक लागू होगा या नहीं। एक सवाल आपसे जो है कि नीट की जो ये विधेयक है उसमें कहा गया है कि इंटरमीडिएट के मार्क्स के प्राप्तांकों पर ही हम जो है एडमिशन देंगे, जैसा कि वहाँ पहले चलता आया है। इसी तरीके से नीट से एडमिशन मिले या इंटर से प्राप्तांक अंकों के आधार पर आप सभी लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। यानी कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि आपके हिसाब से कौन सा बेहतर है, नीट एग्ज़ाम ही बेहतर है या जो इंटर में मार्क्स आपके आते हैं उसके आधार पर मेडिकल सेक्शन में आपको एंट्री मिलनी चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें हैं। अगर आप इंटरमीडिएट के पक्ष में हैं तो यानी आप उस विधेयक के भी पक्ष में हैं, और अगर आप इंटरमीडिएट के अंक के पक्ष में नहीं हैं तो आप नीट के पक्ष में हैं। ये चीज़ें हैं यहाँ पर। और एक चीज़ और यहाँ पर देख सकते हैं, आप सभी लोग ज़रूर बताइए कि कोचिंग सेंटर में जो बच्चे पढ़ते हैं वो एक मोटी फीस देते हैं, सेल्फ स्टडी वाले पछड़ जाते हैं। तो यहाँ कॉन्फिडेंस की बात भी रहती है, क्योंकि उनमें कॉन्फिडेंस मोटिवेट हो रहते हैं कि हम यहाँ पर हैं। सेल्फ स्टडी करने वाला कैंडिडेट थोड़ा सा कॉन्फिडेंट नहीं रह पाता, इस वजह से वो पिछड़ जाता है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है। और क्या रीज़न्स हो सकते हैं, वहाँ पर हाई टेक चीज़ें और बहुत बेहतर तरीके से इंस्टीट्यूट उनको पढ़ाने की कोशिश करता है क्योंकि मोटी फीस लेता है। तो यहाँ चीज़ें उससे डिफ़र कितनी हो सकती हैं, इन पर भी आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अंग्रेजी माध्यम यानी सी बी एस ई बोर्ड्स में ज़्यादातर कॉलेजेस इंग्लिश मीडियम में हैं, और जो पिछले सर्वे भी कह रहे हैं उसमें 75% तक कैंडिडेट्स क्वालिफाई कर जाते हैं नीट के एग्जाम में सी बी एस ई बोर्ड्स के। और जो राज्य सरकारों के जो बोर्ड्स हैं उनमें उनके जो बच्चे हैं करीब पचास परसेंट ही क्वालिफाई कर पाते हैं, यानी टोटल पच्चीस परसेंट सीट्स के आसपास ही वहाँ पर वो कब्जा कर पाते हैं, तो पिछड़ जाते हैं। वहाँ पर भी स्टेट गवर्नमेंट्स के जो इंस्टीट्यूट के थ्रू पढ़ के जाते हैं और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है सीबीएसई बोर्ड के थ्रू पढ़ के जाते हैं, दोनों में एक बड़ा गैप हो जाता है। तो इस पर भी आप, आप सब लोग प्रतिक्रिया दें। मैं चाहता हूं कि इस वीडियो का सिर्फ इतना उद्देश्य है कि हमारे और आपके बीच का इंटरेक्शन हो और आप अपनी प्रतिक्रिया ज़बरदस्त तरीके से दें इस पर्टिकुलर वीडियो पर, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, राय अपनी ज़रूर दें, जिससे जो आपके बीच में एक डाउट्स जो हो रहे हो, जो कॉन्फिडेंस नीचे गिर रहा हो, उस पर आप अपनी भड़ास यहाँ पर निकाल सकें और आप जो हैं कमेंट करके चीज़ों को लिख सकें, अपनी बा-, बात कह सकें यहाँ पर। तो ये वीडियो का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि आप अपनी ज़बरदस्त तरीके से प्रतिक्रिया इस पे ज़रूर दें, जिससे मुझे भी अच्छा लगेगा और मुझे भी जो चीज़ें अच्छी लगेंगी उन्हें मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं कमेंट बॉक्स में इसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।